नमस्कार मेरा नामी महमसू है आप बिहार एक सोच देख रहे हैं देखे लोजपा राम विलास के राष्ट्रिय अध्यक्षवा जमुई सांसत चिराग पासवान आज सिवान पहुचे और सिवान जीला के पुर्व बिधान पारसद टुना पांडे जी के भती जी की साधी समर में सामिल हुए तो बड़ी कमर आपको दे रहे हैं देखे चिराग पासवान बिहार में साधी का मौसम चल रहा है और चिराग पासवान आज सिवान जीले के पुर्व बिधान पारसद टुना पांडे जी के यहां पहुचे जहां उनकी भती जी की साधी समरो थी और में इन दिनों साधी का मौसम चल रहा है तो चिराग पासवान भी साधी समरो में सम्मिलित होने जा रहे हैं लोगों से मुलकात कर रहे हैं और सिवान के पुर्व बिधान पारसद रहे चुके हैं टुना पांडे जी और बड़े नाम है टुना पांडे जी और उनकी भती ज पहुँचे जो कि लोजपा राम्विलास के राष्ट्रिये अध्यक्ष हैं साथी जमुई के सामसद भी हैं ऐसे में चिराग पासवान अपने जेट कटेगरी सुरक्षा के साथ पहुँचे तो और महौल बन गया देखिए टुना पांडे जी जो कि सिवान जीले के पुर्व बिधान पारसद रह चुके हैं और बिधान पारसद रह चुके हैं और उनके आज भती जी की साधी समरों में चिराग पासवान पहुँचे और देखिए चिराग पासवान लगतार अलग-अलग जगहों पर जा रहे हैं अलग-अलग जीलों में जा रहे हैं लोगों से मुल तो चिराग पासवान भी अब तयारी में जुट चुके हैं हलांके चिराग पासवान NDA के साथ चुनाव लड़ सकते हैं जो कि अभी तक सामने यहीं बात आ रही है लेकिन आगे क्या कुछ होता है कई तरह के बात और भी चल रहे हैं लेकिन अभी ऑफिसियली जो बात है कि च चिराग पासवान NDA से चुनाव लड़ेंगे अनि कि भाजपा के साथ मिलकर चिराग पासवान चुनाव लड़ेंगे अब देखिए अब सभी पार्टी जहां एक दूसरे पर बयान बाजी कर रही है तो वहीं चिराग पासवान भी नितीश कुमार को लेकर हमेशा बयान द दिखते हैं और महागट बंदन की सरकार में बिहार में जीस तरह कारे हो रहा है उसको लेकर चिराग पासवान लगतार महागट बंदन पर कोश रहे हैं ऐसे में आज चिराग पासवान जो सिवान से तस्मिर सामने निकल कर आई वह हम आपको दिखाए लगतार एक एक पर बने रहा है, बहुत बहुत धन्यवाद.